Hi guys, welcome back to Market Technical. और इस वीडियो में हम बात करेंगे marubozu candle के बारे में। Marubozu candlestick pattern single candlestick pattern है, मतलब ये candlestick pattern केवल एक candlestick pattern से मिलकर बना होता है। ये candlestick pattern में केवल कैंडल की बॉडी होती है, ना इसकी अपर शेडो होती है ना ही लोअर शेडो होती है। इस कैंडल को बॉल्ड कैंडल भी कहते हैं क्योंकि इसकी शेडोज़ नहीं होती और शेडोज़ को हेयर्स की तरह कंसीडर किया जाता है, इसीलिए यहाँ पे शेडोज़ नहीं है तो इसको बॉल्ड कैंडल भी कहा जाता है। Marubozu candle एक्सट्रीम सेंटिमेंट्स दर्शाती है। एक्सट्रीम सेंटिमेंट से यहाँ पर मतलब है कि जैसे आप यहाँ पे एक बुलिश कैंडल देख रहे हैं तो यहाँ पे बायर्स का जो सेंटिमेंट है वो एक्सट्रीम है क्योंकि वो हर बढ़ते हुए प्राइस पे, हर तेज़ी वाले प्राइस पे वो वहाँ पर ख़रीदने को तैयार है। वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा देकर यहाँ पर ख़रीदारी कर रहे हैं। वहीं अगर बियरिश कैंडल है तो सेलर्स हर गिरते हुए प्राइस पर, हर कम प्राइस पर बेचने को तैयार हैं, जिसकी वजह से आप जो क्लोजिंग देख रहे हैं, बुलिश कैंडल की जो क्लोजिंग है हाई पर होती है, हाई के आसपास होती है, और बियरिश कैंडल की जो क्लोजिंग होती है वो लो प्राइस पर होती है। ओके, ये candlestick pattern जितनी ज़्यादा लंबी होगी, इन candlestick pattern का साइज जितना ज़्यादा बड़ा होगा, सेंटिमेंट्स उतने ही स्ट्रांग होंगे, candlestick pattern उतना ही पावरफुल होगा। सो, अब बात करते हैं वाइट marubozu candlestick pattern के बारे में। तो white marubozu candle basically bullish candle होती है, single candlestick pattern है, बुलिश candlestick pattern है, इसकी कोई भी शेडो नहीं होती और candlestick का जो बॉडी का साइज होता है काफ़ी बड़ा होता है। ये कैंडल एक स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट बताती है, दैट मीन्स क्योंकि ये बुलिश कैंडल है, यहाँ पर बायर्स हर बढ़ते हुए प्राइस पर खरीदारी कर रहे हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा प्राइस देने को भी तैयार है। उनका मानना है कि यहाँ पर जो तेज़ी है वो आगे और कंटिन्यू हो सकती है, इसीलिए वो यहाँ पर लगातार बढ़ते हुए प्राइस पर खरीदारी कर रहे हैं। ये कैंडल एक बुलिश कंटिन्यूशन पैटर्न की तरह भी काम करती है। तो ये candlestick pattern अगर किसी ट्रेंड के बीच में बनती है, मान लीजिए कि पहले तेज़ी का ट्रेंड है और स्टॉक वहाँ पर कंसोलिडेट कर रहा है और उसके बाद आपको इस तरह की candlestick pattern बनती हुई नज़र आती है, तो वहाँ पर ये साइन होता है बुलिश कंटिन्यूशन पैटर्न का। ये candlestick pattern bearish reversal pattern की तरह भी काम करती है जब ये candlestick pattern एक डाउन ट्रेंड में फॉर्म होती है। डाउन ट्रेंड में जो सेंटिमेंट्स होते हैं वो नेगेटिव सेंटिमेंट्स होते हैं, वहाँ पे बियर्स हावी होते हैं। और जब इस तरह की candlestick pattern डाउन ट्रेंड में फॉर्म होती है तो वो वहाँ पर इंडिकेट करती है कि यहाँ पर रिवर्सल हो सकता है, क्योंकि अभी तक वहाँ पर केवल बियर्स थे, लेकिन वहाँ पर अब बायर्स आए हैं, वो भी स्ट्रॉन्ग बायर्स आए हैं, हर तेज़ी वाले, हर बढ़ते हुए प्राइस पर वो लगातार खरीदारी कर रहे हैं। दैट मीन्स यहाँ पे जो सेंटिमेंट है वो नेगेटिव से पॉजिटिव हो सकता है। तो ये candlestick pattern bullish candlestick bullish continuation की तरह भी काम करती है और बियरिश रिवर्सल पैटर्न की तरह भी काम करती है। Black marubozu candle. Black marubozu एक बियरिश candlestick pattern है, single candlestick pattern है, एक कैंडल से मिलकर बना होता है। इस candlestick की जो बॉडी का साइज होता है काफ़ी बड़ा होता है, ना इसकी अपर शेडो होती है ना लोअर शेडो होती है। इस कैंडल का ओपन हाई सेम होता है, इसका मतलब शुरुआती दौर से ही यहाँ पे हमें गिरावट देखने को मिलती है और जो क्लोजिंग आती है लो प्राइस पे आती है। दैट मीन्स कि शुरुआत से यहाँ पे गिरावट होती है, पूरे ट्रेडिंग सेशन में गिरावट होती है और क्लोजिंग भी लो प्राइस पर आती है। ये कैंडल एक स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट कैंडल है। स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट का यहाँ पर मतलब है कि बायर्स यहाँ पे मार्केट के खुलते ही बिकवाली शुरू कर देते हैं। हर गिरते हुए प्राइस पर, हर कम प्राइस पर वो बेच रहे हैं, कम से कम प्राइस पर वो बेचने को तैयार है। उनका मानना है कि यहाँ पे जो गिरावट है आगे भी कंटिन्यू हो सकती है, उन्हें और कम प्राइस मिलेगा, इसीलिए उन्हें जो भी प्राइस मिल रहा है वो वहाँ पर यहाँ पर लगातार बिकवाली कर रहे हैं। ये candlestick pattern एक बियरिश कंटिन्यूएशन पैटर्न की तरह भी काम करता है। मान लीजिए कि पहले डाउन ट्रेंड है और वहाँ पर कंसोलिडेशन होता है या फिर डाउन ट्रेंड में ही इसी तरह की कैंडल बनती है, तो आगे भी यहाँ पर उम्मीद लगाई जाती है कि ये जो डाउन ट्रेंड है वो आगे भी कंटिन्यू हो सकता है। और ये कैंडल भी एक बुलिश रिवर्सल पैटर्न की तरह काम करती है। बुलिश रिवर्सल से यहाँ पर मतलब है कि अगर ये candlestick pattern एक अच्छी तेज़ी के बाद बनती है, अच्छी तेज़ी अगर है तो इसका मतलब सेंटिमेंट्स पॉजिटिव थे, वहाँ पे बायर्स खरीदारी कर रहे थे, लेकिन अचानक इस तरह की कैंडल बनती है, इसका मतलब सेलर्स अब यहाँ पर बायर्स पर हावी हो चुके हैं और यहाँ पर गिरावट और बढ़ सकती है, यहाँ पर रिवर्सल हो सकता है। तो ये कैंडल बियरिश कंटिन्यूएशन की तरह भी काम करती है और बुलिश रिवर्सल candlestick की तरह भी काम करती है। Marubozu candlestick pattern एक रेयर candlestick pattern है। आप अगर इसे रियल टाइम चार्ट्स पर देखेंगे तो ये जो पैटर्न है बहुत ही कम आप इसे चार्ट्स पर पाएंगे, तो इसे ढूंढना मुश्किल है क्योंकि इस तरह के candlestick जो पैटर्न्स हैं वो बहुत ही कम फॉर्म होते हैं। इसीलिए इस वीडियो में हम बात करेंगे इस candlestick pattern के कुछ वेरिएशंस के बारे में, सो दैट हम इसको चार्ट्स पे आसानी से आइडेंटिफाई कर पाएँ और ट्रेड अपॉर्चुनिटीज़ को मिस ना करें। तो जैसा कि मैंने आपको बताया ये रेयर candlestick pattern है, रेयर है इसीलिए आप इसको चार्ट्स पे आपको ये नहीं मिलेगा, बहुत कम मिलेगा, इसकी जो फ्रीक्वेंसी है काफ़ी कम होती है।
इसीलिए हम यहाँ पर बात करेंगे इसकी वेरिएशंस के बारे में। इसकी वेरिएशंस होती हैं क्लोजिंग marubozu candle और दूसरी वेरिएशन है ओपनिंग marubozu candle. तो चलिए आइए जानते हैं इस दोनों वेरिएशंस के बारे में। Closing marubozu candle. Closing marubozu candle एक सिंगल candlestick pattern है। बेसिकली ये marubozu candlestick की एक वेरिएशन है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि marubozu candlestick charts पे आइडेंटिफाई करना काफ़ी मुश्किल है क्योंकि वो एक रेयर पैटर्न है, उसकी फ्रीक्वेंसी कम होती है। इसीलिए क्लोजिंग marubozu उसकी एक वेरिएशन है जो आपको ईजीली चार्ट्स पे देखने को मिल जाएगी। इसकी फ्रीक्वेंसी भी काफ़ी अच्छी है। सो, ये भी एक स्ट्रॉन्ग candlestick pattern है, एक स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट दर्शाती है। अगर ये बुलिश कैंडल है तो उस केस में उसकी अपर शैडो नहीं होती है, क्लोजिंग और हाई प्राइस सेम होता है। क्लोजिंग marubozu अगर बुलिश कैंडल है तो उसकी केवल लोअर शैडो होगी और वो भी काफ़ी कम होगी। ओके, और अगर ये बियरिश कैंडल है, that means black candle है, तो वहाँ पे जो क्लोजिंग होती है वो लो प्राइस पर होती है, वहाँ पर लोअर शैडो नहीं होती, केवल अपर शैडो होती है। तो बेसिकली आप यहाँ पे देख रहे हैं, अगर आप बुलिश कैंडल की बात करेंगे तो बुलिश कैंडल में आप देख रहे हैं कि यहाँ पे भी वही सेम लॉजिक काम कर रहा है कि बायर्स हर महँगे प्राइस पर भी खरीद रहे हैं, जिसकी वजह से जो क्लोजिंग है ऑलमोस्ट हाई प्राइस पे है। That means closing marubozu एक स्ट्रॉन्ग कैंडल है। उसी तरह से बियरिश कैंडल भी आप देख रहे हैं कि सेलर्स लगातार बिकवाली कर रहे हैं, कम प्राइस पे भी बिकवाली कर रहे हैं, जिसकी वजह से जो क्लोजिंग है लो प्राइस पे आती है और ये भी एक स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट कैंडल है। प्राइजेस भले ही ऊपर हुए थे, ओपन हुए थे, लेकिन उसके बाद यहाँ पे थोड़ी सी तेज़ी दिखाने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पे सेलर्स हावी हो गए और गिरावट लगातार कंटिन्यू हुई, जिसकी वजह से जो क्लोजिंग है बिल्कुल लो प्राइस के आसपास आई। तो क्लोजिंग marubozu candle एक स्ट्रॉन्ग candlestick pattern है जो स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट दर्शाती है। अगर बुलिश कैंडल है वो दर्शाती है कि यहाँ पे बायर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, और अगर वो एक बियरिश कैंडल है तो वो दर्शाती है कि यहाँ पर सेलर्स काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। Opening marubozu candle marubozu candlestick pattern की दूसरी वेरिएशन है, तो इसकी सारी कैरेक्टरिस्टिक सेम रहेंगी जो marubozu candle की रहती हैं। तो ये सिंगल candlestick pattern है, स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट कैंडल है। अगर बुलिश कैंडल है that means buyers are aggressive, और अगर ये बियरिश कैंडल है that means sellers are aggressive. तो कैरेक्टरिस्टिक सेम रहेगी, बस दिखने में ये जो candlestick pattern है वो थोड़ी सी डिफरेंट है। तो ओपनिंग marubozu में अगर आप बुलिश marubozu candle की बात करें तो बुलिश marubozu में प्राइजेस जो हैं अपने लो के आसपास ओपन होते हैं। दैट मीन्स ओपनिंग पर ही यहाँ पर बायर्स की कमांड होती है और वो लगातार हर बढ़ते हुए प्राइस पे ख़रीदारी करते हैं, जिसकी वजह से जो क्लोजिंग आती है वो एक अच्छी क्लोजिंग आती है, ऑलमोस्ट हाई के आसपास यहाँ पे क्लोजिंग आती है। तो बुलिश marubozu यहाँ पे कैंडल जो होती है उसमें लोअर शेडो नहीं होती, केवल अपर शेडो होती है, वो भी काफ़ी कम होती है। ओके, और बॉडी का साइज़ यहाँ पर बड़ा होता है और शेडो यहाँ पर बहुत कम होती है। और वहीं अगर हम बियरिश कैंडल की बात करें तो बियरिश कैंडल में ओपन और हाई सेम होता है, मतलब यहाँ पे ओपनिंग पर ही सेलर्स हावी थे और वो लगातार बिकवाली कर रहे हैं, कम प्राइस पे भी बेचने को तैयार हैं, इसीलिए जो क्लोजिंग आती है लो प्राइस के आसपास आती है। तो ओपनिंग marubozu candle की आ, में लोअर शेडो होती है, अपर शेडो नहीं होती। Okay, so opening marubozu candle एक अनदर वेरिएशन है marubozu candle की। अब यहाँ पे आप कंपेयर कर सकते हैं ओपनिंग marubozu candle को क्लोजिंग marubozu candle से। तो अगर आप इन दोनों candlestick को कंपेयर करेंगे तो आप देखेंगे कि closing marubozu candle is stronger than opening marubozu candle. ऐसा क्यों होता है, इसकी आप candlestick फॉर्मेशन से पता लगा सकते हैं। जैसा कि आपने देखा कि क्लोजिंग marubozu में जो क्लोजिंग आती है, आप यहाँ पे देखिए हाई प्राइस और क्लोजिंग प्राइस सेम होता है। दैट मीन्स ओपनिंग में भी यहाँ पर बायर्स जो हैं कमांड में थे और क्लोजिंग में भी यहाँ पर कमांड में है। और अगर हम ओपनिंग की बात करें, ओपनिंग marubozu की कैंडल की बात करें, तो यहाँ पे हाई पे क्लोजिंग नहीं आती है, लेकिन हाई के आसपास आती है। तो candlestick pattern दोनों स्ट्रॉन्ग है, लेकिन अगर आप कंपैरिजन करेंगे तो closing marubozu is stronger than opening marubozu. तो ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो आपको एनालिसिस में आपकी मदद कर सकती हैं, क्योंकि candlestick pattern से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि उससे पहले किस तरह का प्रीवियस प्राइस एक्शन आपको देखने को मिला है। तो अगर आप कोई भी candlestick pattern को एनालाइज कर रहे हैं तो आप ज़रूर देखिए कि पिछली पाँच से सात और मे बी दस candlestick pattern किस तरह की बनी है और उसको कंपेयर करिए आपकी लेटेस्ट कैंडल से। ओके, तो चलिए इस candlestick pattern के कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। अब यहाँ पर आप ये जो कैंडल देख रहे हैं ये एक marubozu candle है और ये marubozu candle की जो वेरिएशन है उसका नाम है ओपनिंग marubozu candle. तो यहाँ पे आप देखेंगे ओपन और लो ऑलमोस्ट सेम है, दैट मीन्स ओपनिंग पर यहाँ पे बायर्स हावी थे, लगातार हमने तेज़ी देखी और क्लोजिंग हाई प्राइस के आसपास आई। आप देख सकते हैं candlestick की बॉडी का साइज़ काफ़ी बड़ा है और अपर शेडो बहुत ही कम है। तो ये एक ओपनिंग marubozu candle है।
अब हम यहाँ पे कंपेयर करेंगे इसे पिछले प्रीवियस प्राइस एक्शन से, तो आप पिछली पाँच या छः या सात कैंडल देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बुलिश कैंडल बनी, उसके बाद एक छोटी सी बेयरिश कैंडल बनी। तो पिछला ट्रेंड आप जो देख रहे हैं यहाँ पे एक तेज़ी का ट्रेंड था, उसके बाद ये बुलिश marubozu candle यहाँ पे बनी, जो इंडिकेट कर रही है कि यहाँ पे बायर्स एग्रेसिव हो चुके हैं, तो ये जो तेज़ी थी पिछली वो आगे भी कंटिन्यू हो सकती है। तो यहाँ पर ये कैंडल एक बुलिश कंटिन्यूशन कैंडल का यहाँ पर उसने काम किया। तो चलिए अब कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। सो, आप यहाँ पर देखें तो ये भी एक ओपनिंग marubozu candle है, लोअर शेडो नहीं है, अपर शेडो कम है, एक अच्छी बड़ी बॉडी की कैंडल है। उससे पिछला प्रीवियस सेक्शन देखें तो यहाँ पे तेज़ी थी, उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं छोटी रेंज की कैंडल बनी, इनडिसाइसिव कैंडल बनी। यहाँ पर तेज़ी के बाद इनडिसीजन हुआ, एक तरह से आप इसे कंसोलिडेशन कह सकते हैं। उसके बाद ये जब marubozu candle बनी और आप देख सकते हैं एक तरह से एक ब्रेकआउट कैंडल भी है, तो ये कैंडल अगेन यहाँ पे इंडिकेट कर रही है कि जो ट्रेंड है पिछला तेज़ी का वो आगे कंटिन्यू हो सकता है। तो यहाँ पे ये जो कैंडल थी एक बुलिश कंटिन्यूशन कैंडल थी। तो चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। अब यहाँ पे आप जो कैंडल देख रहे हैं ये एक बियरिश marubozu candle है। ओपन हाई ऑलमोस्ट सेम था, उसके बाद एक लंबी बॉडी की कैंडल थी और जो क्लोजिंग प्राइस आया ऑलमोस्ट क्लोज के पास आया। आप देख सकते हैं candlestick की जो बॉडी का साइज़ है काफ़ी बड़ा है और शेडो यहाँ पर काफ़ी कम है। उसके बाद आप पिछला प्रीवियस प्राइस एक्शन देखेंगे तो आप देखेंगे कि तेज़ी का ट्रेंड था, उसके बाद ये कैंडल यहाँ पे बनी बियरिश marubozu, तो ये यहाँ पे इंडिकेट कर रही है रिवर्सल। यहाँ पे अब तक बुल्स थे लेकिन अब यहाँ पे बियर्स आ चुके हैं। सो, पिछले ट्रेंड में अब तक यहाँ पर बुल्स थे लेकिन अब यहाँ पे बियर्स आ चुके हैं और बियर्स काफ़ी एग्रेसिव है। तो यहाँ पे ये इंडिकेट कर रही है कि यहाँ पे जो पिछला तेज़ी का ट्रेंड है वो रिवर्स हो सकता है। उसके बाद आप देख सकते हैं उसके बाद नेक्स्ट डे हमने गैप डाउन ओपनिंग देखी, फिर से गैप डाउन ओपनिंग देखी और एक हमने अच्छी खासी गिरावट यहाँ पे हमें देखने को मिली। ओके, तो चलिए कुछ और एग्जाम्पल्स देखते हैं। अब यहाँ पे आप जो देख रहे हैं ये भी एक बियरिश marubozu candle है। ओपन हाई सेम था, क्लोजिंग लो प्राइस के आसपास हुई, बॉडी का साइज भी काफ़ी बड़ा है। और पिछला प्रीवियस प्राइस एक्शन देखें तेज़ी का था, उसके बाद यहाँ पे इनडिसाइसिव candlestick बनी, तेज़ी से यहाँ पे जो सेंटिमेंट था वो साइडवेज हुआ और साइडवेज से यहाँ पर अब जो सेंटिमेंट है वो नेगेटिव हो गया। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे गैप डाउन ओपनिंग हुई, गिरावट हमने देखी। सो, इस तरह से आप बुलिश marubozu candle से सेंटिमेंट चेंज का पता लगा सकते हैं कि सेंटिमेंट जो है कंटिन्यू होगा आगे या फिर वो रिवर्स होगा।
सो, आप यहाँ पे एक और एग्जांपल देख रहे हैं, ये बुलिश marubozu candle है जो ओपनिंग हुई थी ऑलमोस्ट लो के आसपास हुई थी और जो क्लोजिंग हुई वो एकदम हाई के आसपास हुई। candlestick की बॉडी का साइज़ काफ़ी बड़ा है और शेडोज़ काफ़ी कम है, तो थोड़ी बहुत फ्लेक्सिबिलिटी आपको यहाँ पर आप कंसीडर कर सकते हैं। सो ये देखिए, ये candlestick pattern का अगर पिछला प्रीवियस प्राइस एक्शन देखें तो गिरावट की थी पाँच छः कैंडल, उसके बाद एक एग्रेसिव बड़ी बुलिश कैंडल बनती है, जिसका मतलब यहाँ पे जो नेगेटिव सेंटिमेंट था वो यहाँ पे पॉजिटिव हो चुका है। तो इसीलिए यहाँ पे जो बियर्स है वो यहाँ पे मंदी की पोजीशन बनाने में कतराएंगे और यहाँ पर नए बुल्स को कॉन्फिडेंस आएगा और यहाँ पे तेज़ी हमें आगे जाती हुई नज़र आएगी। तो आप देख सकते हैं इस candlestick pattern के बाद हमें आगे तेज़ी कंटिन्यू होती हुई नज़र आई। तो कुछ और एग्जाम्पल आप इस तरह से देख सकते हैं। आप इस पैटर्न को बैक टेस्ट कीजिए, आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है आप कमेंट सेक्शन में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। और इस पैटर्न से रिलेटेड अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में लिखकर आप मुझसे पूछ सकते हैं। और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। मैं आपसे फिर मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, have a happy learning.